तो संविदा पर नियोजित कर्मी साथियों, आउटसोर्स दैनिक कर्मी तमाम बिहार के जो सरकारी विभागों में काम कर रहे हैं, उनका एक बार फिर इस चैनल पर स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का यह जो है कि कार्यकाल संविदा पर नियोजित कर्मियों में जो है कि काफ़ी जो है कि हताशा और निराशा भरा हुआ है। संविदा कर्मी जो है कि लगातार कैबिनेट में वेतन वृद्धि की प्रक्रिया को जो है कि पूर्ण होने का इंतजार करते आ रहे हैं, किंतु जो है कि अब तक उनकी जो सोच है, समझ है, मांग है, वह पूरी नहीं हुई थी। किंतु अब जो है कि बिहार सरकार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार संविदा पर नियोजित कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों को वेतन वृद्धि का तोहफा जो है कि देकर उनका जो है कि सारी मांगों को पूरा करने की दिशा में आगे कार्रवाई करने जा रहे हैं। और इसकी खबर जो है कि हम आपको इस चैनल के माध्यम से देते हुए आपको संतुष्ट कर देना चाहते हैं कि बिहार के तमाम संविदा नियोजित कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों को वेतन तो मिलेंगे ही, साथ ही जो है कि एनपीएस, यूपीएस की बात तो हम नहीं करेंगे, लेकिन एनपीएस की बात हो गई है, यानी कि न्यू पेंशन स्कीम जो है उसके तहत जो है कि रिटायरमेंट के बाद पेंशन मिलेंगे। साथ ही टीएडीए, ईपीएफ, ईएसआई कर्मचारी भविष्य निधि की राशि की कटौती भी उनके खाते से होगी और सरकार अपने हिस्से की राशि उसमें जमा करेगी। यह तमाम सारी कार्यवाही अब विधानसभा चुनाव के पूर्व करने की तैयारी में सरकार लगी हुई है। यहाँ तक कि जो है कि सरकार के सूत्रों के हवाले से प्राप्त खबरों के अनुसार आपको बता देना चाहते हैं कि तमाम संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों का जो है कि वेतन का निर्धारण जो विकास आयुक्त की अध्यक्षता वाली कमेटी कर रही है, उसको जो है कि सख्त निर्देश दिए गए हैं और टाइमलाइन निर्धारित कर दिया गया है। अब संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों के वेतन को जो है कि ज़्यादा विलंब नहीं किया जा सकता है और इनके वेतन वृद्धि को रोका भी नहीं जा सकता, क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार स्वयं चाहते हैं कि तमाम आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मी, संविदा कर्मियों के वेतन का जो निर्धारण है वह जो है कि नए सिरे से विधानसभा चुनावों के पूर्व कर लिया जाए। और इसका सबसे बड़ा उदाहरण यह है कि शिक्षा सेवक तालीमी मरकज विकास मित्रों का जो है कि वेतन फिर से निर्धारित किया जाएगा। कार्यपालक सहायकों का सेवा समायोजन करने की बात जो है कि सरकार कह चुकी है और सेवा समायोजन की दिशा में कार्यवाही प्रारंभ कर दी गई है। और कुछ हटाए गए संविदा कर्मियों का जो है कि सेवा वापसी करते हुए उनका जो है कि पुनः सेवा बहाल करने की बात भी सरकार के तरफ से बताई जा रही है। कुल मिलाकर संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों के जीवन में जो है कि उजियारा आने वाला है। और यह पल जब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार स्वयं जो है कि शिक्षा सेवक और तालीमी मरकजों की भांति तमाम संविदा कर्मियों का जो है कि वेतन का नए सिरे से निर्धारण करेंगे। इस कड़ी में पीआरएस पंचायत रोजगार सेवकों को रखा गया है। किसान सलाहकार, कचहरी सचिव, न्याय मित्र, BDMC data entry operator, बिजली विभाग, मानव बल और तमाम जो संविदा कर्मी जिनका पूर्व में वेतन का निर्धारण हो चुका है, उनका एक बार फिर वेतन निर्धारण करेगी बिहार सरकार। और बिहार सरकार इस दिशा में आगे बढ़ते हुए जो है कि कदम बढ़ा चुकी है और बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश की अध्यक्षता वाली कमेटी जो है कि इस पर निर्णय लेने को जो है कि तैयार है। और अब इससे संबंधित प्रस्ताव जो वित्त विभाग और विधि विभाग से पारित होकर जो है कि विकास आयुक्त के पास पहुंच चुका है, उसमें जो है कि अब विलंब तनिक भी बर्दाश्त करने की दिशा में नहीं है सरकार। बिहार के मुख्यमंत्री का कहना है कि विधानसभा चुनावों के पूर्व तमाम संविदा नियोजित कर्मियों के द्वारा सौंपे गए ज्ञापनों का समीक्षा कर जो है कि विकास आयुक्त एक न्यूनतम मानदेय की दर तय करे, जिसमें वर्तमान बाजार दर और समकक्ष कर्मी के अनुपात में वेतन का निर्धारण होना चाहिए, जिससे संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मियों की जो मांग है उसे पूरी करते हुए जो है कि चुनाव के पहले तमाम मांगों को पूरा कर दिया जाए। और इसी कड़ी में जो है कि बिहार के चीफ सेक्रेटरी स्वयं जो है कि अमृतलाल मीणा इस दिशा में कार्यवाही करने हेतु जो है कि विकास आयुक्त को उत्प्रेरित कर चुके हैं। उन्होंने अपने निजी जो है कि मीटिंग में कहा है कि विकास आयुक्त महोदय को जल्द से जल्द तमाम मामलों का निपटारा कर बिहार कैबिनेट में भेजा जाए ताकि बिहार कैबिनेट की इस पर मुहर लग जाए। आप जितने लोग भी इस चैनल से जुड़े हुए हैं, हम जानते हैं कि आप सभी संविदा कर्मी, आउटसोर्स कर्मी, दैनिक कर्मी हैं और आप लोग इस इंतजार में हैं कि आपका वेतन वृद्धि कब होगा, तो वह इंतजार अब खत्म होने वाला है। बिहार सरकार बहुत जल्द आप लोगों की सारी मांगों को पूरा करेगी और आपको पेंशन, वेतन, ईपीएस, ईएसआई, कर्मचारी भविष्य निधि, एनपीएस और तमाम तरह की सुविधाओं से लैस कर पैंतीस से अड़तीस हजार वेतन करने का काम बिहार सरकार करेगी। चूँकि तीस हजार रुपये मूल वेतन होंगे और उसमें जो है कि तमाम तरह के एनपीएस, ईपीएफ, ईएसआई जुड़ेंगे तो कम से कम जो है कि पैंतीस से सैंतीस हजार रुपये हो जाएंगे, जो आपकी मांगों के अनुरूप होंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। जय हिंद।